Hello friends, welcome to my YouTube channel the world of literature. तो फ्रेंड्स, आज का हमारा टॉपिक है ode to Autumn, जिसे रोमांटिक पोइट John Keats ने कंपोज किया था। ये जो पोइम है वो सितंबर 1819 में कंपोज की गई थी और 1820 में पब्लिश हुई थी। फ्रेंड्स, पोएम के नाम से ही पता चल रहा है कि पोइट ऑटम को ग्लोरीफाई कर रहा है, यानी कि उसकी तारीफ कर रहा है। ओड का मतलब समझने के लिए मैंने इसके ऊपर ऑलरेडी एक वीडियो बना रखी है, आ, मैं लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगी, आप चाहे तो वहां से देख सकते हैं। फ्रेंड्स, ये जो पोएम है ode to Autumn, ये बहुत ही इंटरेस्टिंग पोएम है, क्योंकि अक्सर पोइट स्प्रिंग के सीजन की तारीफ करते हैं और यहाँ पे पोइट ऑटम के सीजन की तारीफ कर रहे हैं और बहुत ही बहुत ही खूबसूरत तारीफ पोइट ने इस पोएम के अंदर ऑटम की की है। वो क्या तारीफ की है, चलिए हम अपनी पोएम में देखते हैं। Season of mist and mellow fruitfulness. क्या बोल रहा है पोइट की ये जो सीजन है, जो ऑटम का सीजन है, वो कोहरे का सीजन है। मिस्ट यानी कोहरा और मेलो फ्रूटफुलनेस और पके हुए फलों का सीजन है। Close bosom friend of the maturing sun, और ये जो ऑटम का सीजन है वो बोजम फ्रेंड है, यानी कि बेस्ट फ्रेंड है किसका, मैच्योरिंग सन का। यहाँ पे मैच्योरिंग सन से मतलब है कि जो फुल्ली ग्रो हो चुका हो वो सन। तो ये जो ऑटम का सीजन है वो मैच्योरिंग सन का बेस्ट फ्रेंड है। Conspiring with him how to load and bless with fruit the vine that round the thatch e'er run. अब कंस्पायरिंग का मतलब है साजिश करना, वाइन का मतलब है बेल और थ्रेच ईव का मतलब है छज, छज्जों से, छज्जे होता है, छज्जों से गुजरते हुए। तो यहाँ पे पोइट बोल रहा है कि कंस्पायरिंग विथ हिम, साजिश कर रहे हैं जो ऑटम का सीजन है वो और मैच्योरिंग सन मिलके साजिश करते हैं कि बेलों को, बेलों को फलों से कैसे लोड करना, कैसे भरना है, जो कौन सी बेलें जो छज्जों से गुजरती हुई जा रही हैं। ठीक है, क्या बोल रहा है पोइट इस इन फोर लाइंस में कि ये जो सीजन है वो कोहरे का सीजन है और पके हुए फलों का सीजन है, और जो मैच्योरिंग सन है वो ऑटम का बेस्ट फ्रेंड है, और वो दोनों मिलके साजिश करते हैं कि कैसे बेलों को फलों से भरना है, वो बेल जो छज्जों से गुजरती हुई जा रही है। ठीक है, आगे क्या बोलते हैं poet, to bend with apple the mossed cottage tree. तो क्या बोल रहे हैं पोइट की मोस्ट का मतलब होता है काई, काई जो पेड़ों पर हरी हरी लगी हुई होती है वो। तो पोइट बोल रहे हैं कि ये जो काई लगे हुए पेड़ हैं, मोस्ट कॉटेज ट्री, जो काई लगे हुए पेड़ हैं वो एप्पल की वजह से, एप्पल की वजह से उनके वजन से झुक गए हैं। इस मौसम में, इस सीजन में आ, काई लगे हुए पेड़ है वो एप्पल के वजन की वजह से झुक गए हैं। And fill all fruit with ripeness the core. और ये जो इस सीजन में जो फ्रूट है वो अंदर तक पक गए हैं। मतलब कोर का मतलब होता है अंदरूनी हिस्सा और राइपनेस का मतलब पकना। तो इस सीजन में जो फ्रूट्स हैं वो अंदर तक, अंदरूनी हिस्से तक पक चुके हैं। To swell the gourd, gourd का मतलब कद्दू। तो इस सीजन में uh, ये जो सीजन है वो ग्रॉड को, कद्दू को फुला देता है। And plump the hazel cells. अब यहाँ पे हेजल भी एक तरह के फल का ही नाम है। तो वो क्या बोल रहे हैं पोएट की हेजल को भी शेल्स तक फुला देता है। शेल्स का मतलब छिलके हैं। तो ये जो सीजन है वो आ, कद्दू को फुला देता है और शेल्स को भी छिल सॉरी हेजल को भी छिलकों तक फुला देता है। With a sweet kernel to set budding more. और विथ ए स्वीट कर्नल यानी कि ये जो मौसम है वो फ्रूट के अंदर एक स्वीट कर्नल, एक स्वीट गिरी को भर देता है। टू सेट बडिंग मोर। और ये जो सीजन है, ये जो मौसम है वो कलियों के खिलने का मौसम है। And still more later flowers for the bees. और बाद में इस ऑटम के सीजन में बाद में खिलने वाले जो फ्लावर्स हैं वो मधुमक्खियों को इनवाइट करते हैं कि आओ और हमारा रस चूसो। Until they think warm days will never cease. Friends यहाँ पे सीज का मतलब है रुकना। तो पोइट क्या बोल रहा है कि वो जो मधुमक्खियां हैं वो सोचती हैं कि ये जो वार्म डेज हैं, ये जो गर्म दिन है वो कभी खत्म ही नहीं होंगे, वो कभी रुकेंगे ही नहीं। For summer has over brimmed their clammy cells. Clammy का मतलब होता है चिपचिपा और सेल्स बोला यहाँ पे मधुमक्खी के छत्ते को। तो इस सीजन में, इस मौसम में जो सेल्स हैं, जो मधुमक्खी के छत्ते हैं वो शहद से भर जाते हैं। ब्रिम्ड का मतलब है किनारों तक। तो इस सीजन में जो मधुमक्खी के छत्ते हैं वो शहद से किनारों तक भर जाते हैं। Who hath not seen thee oft amid the store. Friends यहाँ पे पोइट ऑटम सीजन की बात कर रहा है, लेकिन इस नेक्स्ट स्टेंजा में, सेकंड स्टेंजा में ऐसे लगता है कि वो एक औरत से बात कर रहा है। तो क्या बोल रहा है पोइट कि किसने तुम्हें नहीं देखा, किसने तुम्हें नहीं देखा, अक्सर तुम स्टोर के बीच में बैठी हुई रहती हो। स्टोर का मतलब यहाँ पे है अनाज के भंडार से। तो अनाज के भंडार के बीच में अक्सर तुम बैठी रहती हो, वहां पर तुम्हें किसने नहीं देखा। Sometimes wooer seeks abroad may find.
जब कभी जब कभी कभार कोई बाहर जा रहा होता है, जब कोई अब्रोड जा रहा होता है, they are sitting careless on a granary floor, तब तुम अनाज के बीच में बहुत ही केयरलेस से बैठी हुई रहती हो। वहां पे तुम्हें कोई भी देख सकता है। जब तुम आ, जब तुम केयरलेसली अनाज के बीच में बैठी हुई रहती हो, उस समय जब कोई बाहर जा रहा होता है तब तुम्हें कोई भी देख सकता है। Thy hair soft light by the winnowing wind. Winnowing wind का मतलब है अनाज के गिरने से आने वाली आवाज या कोई फड़फड़ाहट से आने वाली हवा, सॉरी आवाज नहीं हवा। तो अनाज के गिरने से आने वाली हवा या किसी चीज को फटकारने से आने वाली हवा, तो उस हवा से, उस हवा से जो तुम्हारे सॉफ्ट हेयर है वो ऊपर की तरफ उड़ते हैं। और on a half reaped for furrow sound asleep drowsed with the fume of poppies while thy hook. अब पोइट क्या बोल रहा है कि फरो का मतलब होता है जो खेत जोतने पर जो लाइन बन जाती है वो, हाफ रेप्ड का मतलब होता है आधी कटी हुई फसल, ड्रोज का मतलब होता है झपकियां लेना, फ्यूम का मतलब होता है सुगंध, और पोपीज एक नशीले पेड़ का नाम होता है। तो पोइट बोल रहा है कि जो आधी कटी हुई फसल है, जो फरो, जो आधी कटी हुई फसल की जो फरो है उस पर तुम झपकियां ले रही हो, क्योंकि जो पॉपीज है वो नशीला पदार्थ है, तो उस पदार्थ की खुशबू की वजह से तुम आधी कटी हुई फसल के ऊपर झपकियां ले रही हो। While thy hook spared the next swath and its twined flower. और फिर हुक का मतलब होता है अनाज काटने का जो हथियार होता है वो, तुम अपने उस हथियार को छोड़ देती हो। Next next swath and its twined flowers, क्योंकि जो नेक्स्ट लाइन है वो, नेक्स्ट जो लाइन है उसमें अनाज जो है वो अनाज का जो पौधा है वो फूलों से लिपटा हुआ है, इसलिए तुम अपने उस हुक को वहीं छोड़ देती हो। And sometimes like a gleaner thou dost keep steady steady thy leaden head across a brook. क्या बोल रहा पोइट कि तुम कभी कभार जब अनाज को बीन रही होती हो, कुछ अनाज को तुम बीन रही होती हो और कुछ अनाज को लीडन हेड अपने सर पे लिए हुए रहती हो, और फिर अक्रॉस ए बुक्ड मतलब वो छोटे जो नाले होते हैं उनको अप, उनको पार कर रही होती है, अनाज के कुछ हिस्से को अपने सर पे लाद के तुम उस छोटे नाले को पार कर रही होती हो। और बाय ए साइडर प्रेस, यहाँ पे साइडर प्रेस का मतलब है जो एप्पल से जूस निकालने की मशीन होती है वो। विथ पेशेंस लुक, तुम उसको पेशेंस के साथ देखती हो। Thou watch the last ओजाइंग हाउस बाई हाउस, और उसको तुम देखती रहती हो, उसकी जो लास्ट ड्रॉप है, जो लास्ट जो बूंद है वो टपक रही होती है, तब तक तुम उसे देखती रहती हो हावर्स बाई हावर्स, घंटों तक। ठीक है, अब ये हमारा थर्ड स्टेंजा है। Where are the song of springs are where are they. क्या बोल रहा है पोइट कि जो स्प्रिंग सीजन के जो सॉन्ग है वो कहाँ है। थिंक नॉट ऑफ देम, तुम उनके बारे में मत सोचो। पोइट ऑटम सीजन को बोल रहा है कि जो स्प्रिंग सीजन के सॉन्ग है वो कहाँ है, उनके बारे में तुम मत सोचो। दाउ हास्ट दाई म्यूजिक टू, क्योंकि तुम्हारे पास तुम्हारा खुद का म्यूजिक है, इसलिए तुम स्प्रिंग सीजन के सॉन्ग के बारे में मत सोचो। While bared cloud bloom the soft dying day. अब पोइट क्या बोल रहा है कि बेयर्ड का मतलब होता है बीच में, तो जब सॉफ्ट डाइंग डेज, जब दिन ढलता है और जो बादल है वो बीच में आते हैं, जो बादल है वो बीच में आते हैं, तब सूरज की रोशनी से वो चमक उठते हैं। कितना प्यारा मोमेंट क्रिएट किया है पोइट ने यहाँ पे कि जब दिन ढलता है और बादल बीच में आ जाते हैं तब वो सूरज की रोशनी की वजह से चमक उठते हैं। And touch the stubble plain plains with rosy hue. और स्टेबल का मतलब होता है डंठल, जो फसल का सॉरी जो फसल काटने के बाद जो बच जाते हैं डंठल वो, तो उनके ऊपर जब सूरज की रोशनी गिर जाती है, जब रोशनी गिरती है तब उनका जो कलर है वो रोजी कलर होता है। Then in a then in a mournful choir the small gnat moan. अब पोइट क्या बोल रहा है कि वहां पर दुखी आवाज में एक स्मॉल मच्छर रोता है। Among the river shallows borne aloft. Shallow river shallows का मतलब होता है रिवर के अंदर से निकलता हुआ पेड़, उस पेड़ के ऊपर से मच्छर के रोने की आवाज, दुखी आवाज आती है। और singing as the light wind lives और डाइज, और उसकी आवाज ऐसे लग रही है जैसे कि ऊपर नीचे हो रही है, जैसे लाइट का जो ब्लो है वो ऊपर नीचे होता है, उसी तरीके से उसकी आवाज ऐसे लग रही है जैसे कि ऊपर नीचे हो रही हो। And full grown lambs loud bleat from hilly bound. क्या बोल रहा है पोइट यहाँ पे कि वहां पर लैम्स का मतलब जो बकरी के बच्चे होते हैं, मेमने उनको बोलते हैं वो, और ब्लीट का मतलब जो बकरी के बच्चे आवाज निकालते हैं, मेमहाते हैं, तो वहां पर से आ, पहाड़ी के ऊपर से पहाड़ी के ऊपर से उन मेमने के मेमहाने की आवाज आती है। हैज क्रिकेट सिंग।
And now with treble soft. अब यहाँ पे एक ऐसा कीड़ा जो बाड़े के अंदर रहता है वो गाता है। The red breast whistles from a garden croft. Red breast एक बर्ड होता है, पक्षी होता है, तो उसकी विसल, उसकी विसल्स की आवाज आती है from garden croft. Garden croft का मतलब गार्डन फॉर्म का, फॉर्म से है। And gathering swallows twitter in the skies. और स्वेल्स भी यहाँ पे एक पक्षी का ही नाम है, पक्षी को ही बोलते हैं। तो बहुत सारे स्वेल्स चहचहाते हैं स्काई के अंदर, बहुत सारे पक्षी स्वेल्स चहचहाते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की हमारी पोइम। आई होप आपको समझ में आई होगी। अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, कैसा लगा कमेंट कीजिएगा और शेयर कीजिएगा। और अगर आप चाहते हैं कि मेरे वीडियोस के नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल बटन को प्रेस कर दीजिएगा। Thank you friends, bye bye, take care.